Hello everyone, welcome to Sabri's cuisine. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही डिलीशियस बनने वाली आलू मटर की सब्ज़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और इस सब्ज़ी को मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है। उम्मीद करती हूँ सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए सिंपल सा आलू मटर की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं।
आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में पानी चढ़ा दिया है। पानी को गर्म होने देंगे। पैन के अंदर डालेंगे तीन मीडियम साइज़ का आलू, जिसको मैंने क्यूब शेप में काट लिया है। आलू को दो से तीन मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। देखिए आलू बॉयल हो चुका है। अब हम इसको निकल के एक बोल में रख देंगे। अब एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद इसके अंदर डालेंगे चार टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद इसके अंदर डालेंगे हाफ़ टी स्पून जीरा। जीरा को एक से दो सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे दो प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। प्याज फ्राई हो चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन का रॉ स्मेल जाने तक इसको फ्राई कर लेंगे। और इसके अंदर डालेंगे दो टमाटर का पेस्ट। टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे। साथ ही साथ डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, टू टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और वन फोर टी स्पून असिपटीटा यानी कि हींग, हाफ़ टी स्पून आमचूर का पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे। एक से दो मिनट के लिए इसको भून लेंगे।
देखिए, मसालों से तेल निकल के आ रहा है। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक कप फ्रेश मटर। आप यहाँ पे फ्रोजन मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मटर को एक से दो मिनट के लिए मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसको कवर कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट के लिए कुक होने देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटा के एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके अंदर डालेंगे बॉईल करके रखा हुआ आलू, अच्छे से मिला देंगे। और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसके अंदर ताकि अच्छे से मसाला को भून पाए। अब हम इसको कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में कुक होने देंगे ताकि आलू और मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। देखिए अच्छे से मसाला भून चुका है। अब हम इसके अंदर एक कप पानी डालेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसको कवर करके 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में कुक होने देंगे। 10 मिनट हो चुका है। अब हम ढक्कन हटा के एक बार अच्छे से मिला देंगे। देखिए आलू सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक टीस्पून रोस्टेड कसूरी मेथी और एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसको फिर से कवर करके लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए कुक होने देंगे। पाँच मिनट हो चुका है, ढक्कन हटा के एक बार अच्छे से मिला देंगे। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और पाँच मिनट के लिए कवर करके रेस्ट होने देंगे।
आलू मटर की सब्ज़ी बनके तैयार है। अब हम इसको एक सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। आलू मटर की ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको हमने सिंपल तरीके से बनाया है। आप इसको घर पर ज़रूर ट्राई करें। इस सब्ज़ी को आप रोटी पराठों के साथ खा सकता है। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिलता रहे मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। तो एक बार फिर मिलेंगे और एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.